आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे कुर्कुडे पास्ता ये बनाने में तो बहुत ईजी है और खाने में बहुत टेस्टी होता है खासकर बच्चों को बहुत पसंद आएगा आईए बताते हैं इसको कैसे बनाएंगे पास्ता बॉल करने के लिए अपर गया सान करके एक बर्तन में पाने गरम करने रख देंगे जैसे ही ये पानी एक बर उबल जाए फिर हम इसमें हलका सा नमक डाल देंगे पानी बॉल हो गया है अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे नमक आपको जादा नहीं डालना है कम ही डाल दिए अब हम पास्ता डाल देंगे आप कोई पी पास्ता इसमें ले सकते हैं मैंने ऐसे वाले पास्ता दिये और इसे 50% 50-60% हमें बदब बॉइल करना है देखिए हमारा पास्ता अच्छे से बॉइल हो गया है आप इससे ज्यादा हमें इससे बॉइल नहीं करना है करने के लिए तो अब हम इसे चाहन लेगे अपको ज्यादादेर रखना नहीं है और चाहने हरा इक्स्टा पानी हो तो उपको तो निकालिये ऐसे सा धिला के ने het यहाँ हमने पास्ता दलने के लिए तेल चढ़ा लिया है तेल को हमने लिए फ्लेम में गरम किया है अब हम इसमें पास्ता डाल देंगे, थोड़ा-थोड़ा करके आपको पास्ता इसमें डाल देना है, और इसे हल्का गोल्डन ब्राउन होते तक डीप फ्राइ कर लिजे, इसका फ्लेम आप मीडियम तू हाई के बीच में रख सकते हैं, और इसे अच्छा गोल्डन ब्राउन होते तक आपको प्राइ करना है, देखिए हमारा पास्ता ऐसे गोल्डन ब्राउन कलर में चेंज हो गया है, अब हम इसे निकाल लेंगे, देखिए हमारा पास्ता अच्छे से हमने डीप फ्राइ कर लिया है, अब हम इसके लिए बनाएंगे मसाला, तो मसाले में लिया है हमने एक चमच, कश्मीरी लाल मिर्च, एक चमच, चाट मसाला, थोड़ा सा अमचूर पॉर्डर, नमक और काला नमक, जैसे देखिए, काला नमक और नमक डाल रहे हैं, तो आपको यह चीज हमेशा याद रखना है, कि अगर आप काला नमक थोड़ा जादा कर रहे हैं, तो नमक की कॉंटिटी कम कर लिजे, अधर वह बहुत जादा नमकीन लगेगा आपको, तो इसे अच्छे से मिक्स कर लिज देखिए, और अच्छे से मिक्स कर लिजे, देखिए, हमारा कुरकुरे प्रास्ता बन की तयार हो गया है, अगर आपको मेरी रेशिपी अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें, शेय करें, सब्सक्राइब करें, और हाँ, बेल एकन ज़रू दबाएं, ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो है तो आपको नोटिफिकेशन मिलता है, थैंक यू